तो मैंने जैसा आपको अपनी पीशी वीडियो में बताया था कि हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं PlayStation के Hands-On Event के बारे में जो कि dedicated है PS5 के लिए जो कि PlayStation का upcoming console है तो यहाँ पे Hands-On Event हो चुका है और यहाँ पे Japanese YouTubers को मौका मिला था PlayStation को officially देखने का और उसमें game खेल के उसका experience लेने का तो यहाँ पे आज वीडियो में हम बात करने वाले कि PlayStation Hands-On Event में हुआ क्या था और वहाँ पे हमें specifications reveal मिल चुके है PlayStation 5 के और controller के इस भी specifications टोटली पता चल गए है तो welcome back to my channel aka Feb और आज की वीडियो में हम बात करने वाले Hands-On Event और PlayStation 5 के specifications के बारे में तो चल यहाँ वीडियो शुरू करते हैं आपने वीडियो में देखी लिए होगा कि PlayStation कितना अच्छा लूख है उसका और उसका control भी कितना अच्छा होने वाला है तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं उसकी controller के बारे में पहले तो यहाँ पे controller में एक light strip दिखने को मिलती है वो LED light strip है और वो हम अपने हिसाब से customize कर सकते हैं तो यह सबसे अच्छी बात है कि किसी भी controller में अपने हिसाब से customization कर सकते हैं यह सबसे best thing होती है तो बात कर लेते हैं PlayStation 5 के specification के बारे में उसके GPU CPU के बारे में तो हमें इसमें AMD की तरफ से CPU देखने को मिलता है Custom 8 core AMD Zen 2 CPU 3.5 GHz और यहाँ पे हमें SMT variable frequency भी देखने को मिलते हैं जो कि gaming के लिए बहुत अच्छी है और यह आपको बहुत अच्छी 4K gaming करा देता है तो अब बात करते हैं main चीज यानि GPU जो की gaming के लिए सबसे important है तो हमें यहाँ पे देखने को मिलता है AMD की तरफ से Custom AMD RDNA 2 GPU with 36 CU and 2.23 GHz की variable frequency देखने को मिलती है और इसकी GPU power के बारे में बात करें तो वो है 10 Teraflops की जो की काफे मिलती जूलती है Xbox Series X से तो अब बात कर लिते है RAM के बारे में तो हमें यहाँ पे देखने को मिलती है 16 GB DDR60 RAM जो की latest है और यह बहुत अच्छी है gaming के लिए तो अब बात कर लिते है story space के बारे में तो हमें यहाँ पे देखने को मिलती है 1 TB की SSD Solid State Drive जो की आपकी speed और load time को बहुत कम कर देती है और आपके gaming experience एकदम smooth कर देती है और आपको मजा आ जाएगा इसमें game खेलके तो दोस्तो आज की video में बस इतना ही video कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना अच्छी लगी हो तो like कर देना चैनल को subscribe कर देना मिलता है अगली video में till then सोच बदलो देश अपना बदल जाएगा बाई